Question number 8, 1.6 equal y upon 1.5, this is the linear equation with one variable, one variable y क्योंकि y एक अकेला variable है और linear equation इसलिए है क्योंकि इसकी power 1 है, 1 से ज़्यादा power होने पर यह linear equation नहीं होगी, जिस equation की maximum power 1 होती है, variables की वही linear equations होती है, चलो, इस equation को solve करने के लिए हमने देखा y के divide में 1.5 है, अगर मैं y upon 1.5 को multiply कर दूँ 1.5 से ही, तो मैं देखूंगी यह तो cancel हो जाएगा, यानि कि y अकेला हो जाएगा, और y की value find करने के लिए y को अकेला होना जरूरी है, लेकिन ये बत भूलना कि जो आप left side में multiply या divide करते हो, वही काम आपको right side में करना जरूरी है, तो आपने 1.5 इधर multiply करा, तो इधर भी करना पड़ेगा, आप हमने देखा 1.5 से 1.5 cancel हुआ, और y की value इन दोनों को multiply करके आई, 1.6 into 1.5 और इसको अगर हम multiply करते हैं, तो हमारा answer आता है 2.4, this is correct, अभी हम देखेंगे, हमने दो practice questions आपकी PDF में डाले हैं, इन दोनों questions को, इस solution को follow करो, और इन दोनों questions को solve करो, और check करो कि आपके answer सही आते हैं कि नहीं, एक और method से मैं आपको यह समझाना चाहूंगी, कि 1.6 equal y upon 1.5 है, तो क्योंकि divide में 1.5 है और y को अकेला रखना है, तो divide value value हमेशा cross multiply में multiply हो जाती है, तो simple, यह हुआ multiply और इनका multiplication आया 4, 2.4, उली आती है कर दो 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 लक दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को